अस्सलाम वालेकुम, I am Farhan Meer, founder and CEO of Sharia Wealth. Sharia Wealth is an initiative towards interest free system. इस वीडियो में दोस्तों हम डिस्कस करेंगे कि जो मार्केट में रिसेंट जो करेक्शन हुई है उसके पीछे के रीजंस क्या हैं, आने वाले टाइम में मार्केट के लिए क्या पॉसिबिलिटीज बन रही हैं, अगर आप मार्केट पार्टिसिपेंट है, ट्रेडर है, इन्वेस्टर है तो आपको क्या, किस तरीके से इस मार्केट को आगे देखना चाहिए, इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। वीडियो को पूरा देखिए, आपके नॉलेज में जरूर इजाफा होगा। सबसे पहले दोस्तों अभी जो मार्केट में फिलहाल करेक्शन हो रही है उसको अगर आप साइड में रखते हो और, अ, सिर्फ, अ, बिना, अ, इस इवेंट को कंसिडर किए हुए अगर आप सिर्फ, अ, चार्ट यहाँ पे देखते हो तो ये आपके सामने मिड कैप इंडेक्स का चार्ट है। पिछले डेढ़ सालों में मार्च 2023 से लेके अब तक अक्टूबर 2024, पिछले डेढ़ सालों में आप क्लियरली देख सकते हो कि 30,000 का जो इंडेक्स था मिड कैप इंडेक्स वो ऑलमोस्ट डबल हो चुका है, 60,000 हो चुका है। डेढ़ सालों में इंडेक्स डबल हो चुका है। अगर यही कहानी मैं स्मॉल कैप की आपको बताऊं तो आठ हजार, साढ़े आठ हजार के इंडेक्स ऑलमोस्ट अठारह हजार हो चुके हैं, मतलब स्मॉल कैप इंडेक्स भी यहाँ से डबल हो चुका है। और अगर मैं निफ्टी के आपसे बात करूं तो निफ्टी आप देख सकते हो कि ऑलमोस्ट सत्रह हजार की निफ्टी छब्बीस हजार तक हो चुकी है, मतलब ये भी पिछले डेढ़ सालों में फिफ्टी परसेंट के आसपास का रिटर्न है। तो आप, अ, समझिए कि ये जो रिटर्न्स अभी जो मार्केट में बन रहे हैं ना, ये मार्केट में जो रिटर्न बन रहे हैं ना, ये एक्चुअली लॉन्ग टर्म में पॉसिबल ही नहीं है। लॉन्ग टर्म में जब भी हम बात करते हैं तो आपको एक रीजनेबल एक्सपेक्टेशन मार्केट से रखना चाहिए कि फिफ्टीन परसेंट के आसपास आप रिटर्न एक्सपेक्ट कर सकते हो, क्योंकि सिंपल सी बात है, मार्केट क्या होता है कि मार्केट <clears throat> जो भी कंपनीज हैं वो जितना ग्रो करती हैं, जितना अर्न करती हैं, उतना ही मार्केट में रिटर्न बनने की पॉसिबिलिटीज हैं। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर स्मॉल कैप इंडेक्स डबल हुआ है, मिड कैप इंडेक्स डबल हुआ है, तो उसके अंदर जो कंपनीज हैं उनका बिजनेस तो डबल नहीं हुआ है ना, <clears throat> उनकी ग्रोथ तो उतनी ज्यादा नहीं है। तो मार्केट ने जो रिटर्न दिया हुआ है ना, ये एक्चुअली शॉर्ट टर्म में इतना ज्यादा रिटर्न पॉसिबल नहीं है। तो शॉर्ट टर्म में मार्केट एक्चुअली बहुत ज्यादा ओवर हिट हो चुकी थी, तो एक रीजन चाहिए था मार्केट को करेक्शन करने का। एंड ऑब्वियस सी बात है, आप समझिए ना, और ये एक्चुअली हेल्दी करेक्शन है, जरूरी है करेक्शन, क्योंकि अगर आपको कहीं पे भी लंबा जाना है, कहीं लंबा पहाड़ आपको चढ़ना है, तो इसमें आप दो चीजें करते हो। एक तो ये करते हो कि जितना आप रुक रुक के जाओगे, थोड़ा चलोगे, थोड़ा रुकोगे, वापस से एनर्जी रीगेन करोगे, उसके बाद आप में नई एनर्जी आएगी और, और ऊपर आप ज्यादा जा सकते हो। तो बेसिकली अगर इस मार्केट को लंबी छलांग लगानी है, लंबा जाना है, तो जितनी करेक्शन के साथ जाए उतना ही आस-, अच्छा है मार्केट के लिए। प्लस आप क्या करते हो कि जितना कम सामान आपने कैरी किया ना, उतना आसानी से आप पहाड़ को चढ़ सकते हो। तो ये चीज यहाँ पे ऐसी बनती है कि जितने कम इन्वेस्टर मार्केट में रहेंगे या जितने मार्केट में कम पार्टिसिपेंट रहेंगे, उतना ही मार्केट के लिए अच्छा होगा लॉन्ग टर्म में ऊपर जाने के लिए। तो इस टाइप की करेक्शन दोस्तों एक्चुअली मैं तो बहुत लंबे टाइम से चाह रहा था, अ, ताकि थोड़ी सी हो मार्केट में जो, अ, काफी सारे लोग चु-, जो चढ़ चुके हैं वो बाहर निकले, बट एक्चुअली करेक्शन मार्केट में हो नहीं रही थी। और अभी भी हम देखेंगे कि कितनी हो सकती है, उसका रीजन क्या है। देखिए सिंपल सी बात है, मार्केट को आपको कौन चलाता है ये चीज समझनी है। शॉर्ट टर्म में जो मार्केट में ना सेंटिमेंट्स काम करते हैं, जैसे वहां पे ईरान और इसराइल की वॉर हो चुकी है और मार्केट यहाँ पे गिर रही है, ये प्योरली सेंटिमेंट है ना, क्योंकि वहां पे जो वॉर हो रही है उसका और डीमार्ट के बिजनेस पे तो कोई खास असर नहीं है, बट फिर भी डीमार्ट का स्टॉक तो डाउन है। It's all about short term में it's all about sentiment, medium term में इट्स ऑल अबाउट लिक्विडिटी, कि जितना सिस्टम में पैसा आएगा उतना मार्केट में ऊपर चलते जाएगा, because it's all about demand and supply.
शेयर्स तो लिमिटेड ही है, अगर उसी में पैसा आएगा तो मार्केट तो चलती रहेगी। और लॉन्ग टर्म में इट्स ऑल अबाउट ग्रोथ, कि जितना देश तरक्की करेगा, जितनी कंपनियाँ तरक्की करेगी, उतना ही मार्केट चलेगी। अब इंडियन मार्केट में प्रॉब्लम क्या थी, मीडियम टर्म जो मार्केट जो चल रही थी ना, उसका मेन रीजन है लिक्विडिटी, क्योंकि इतना ज्यादा सिप से मार्केट में इन्फ्लोज आ रहा है ना, वो जैसे मार्केट में छोटी बहुत करेक्शन आती है, लोग पैसा डालते हैं, फिर मार्केट चल देती है, और इसकी वजह से मार्केट गिर नहीं रही थी। एंड ऑब्वियस सी बात है, उसका मेन सॉलिड रीजन ये भी था कि इंडियन मार्केट में ग्रोथ है। अब जब मार्केट में ग्रोथ है तो ऑब्वियस सी बात है लोग तो पैसा डालेंगे ही, पूरा वर्ल्ड इंडिया में पैसा डालने को तैयार है, क्योंकि when the world is talking about the recession, we are talking about the growth. So correction मैं तो चाहता था, ठीक है, फिर भी नहीं हो रही थी, और प-, इस बार भी देखना पड़ेगा कि पता नहीं कितना दिनों तक रहेगी। बट एक बात पक्की है, क्योंकि ग्रोथ है, लिक्विडिटी है, लेकिन कैसा है कि करेक्शन मार्केट के लिए जरूरी थी। अब वो जरूरी करेक्शन का जो ट्रिगर बना है वो तीन रीजन अपने पास यहाँ पे है डिस्कस करने को, ठीक है। ये जो इसराइल का और जो, अ, ईरान का जो वॉर चल रहा है ना, ये तीसरा मुद्दा है। देखिए इसके पहले भी हमने इस पर डिस्कस किया हुआ है। तब, तब सीन क्या था, ये वो जो वॉर थी ना वो इसराइल और हमास के बीच में थी। तो जब तक ये वॉर इसराइल और हमास के बीच में, तब तो ये मुद्दा नहीं है, क्योंकि हमास एक छोटा सा ग्रुप है, तो उसमें मतलब उसमें कैसा है कि इसराइल एक कंट्री है, तो ये बहुत बड़ी वॉर, वॉर नहीं है। इसको मैं आपको प्योरली मार्केट के पर्सपेक्टिव से मैं आपको बता रहा हूँ, इसको आपको, अ, सेंटिमेंट या रिलीजियस पर्पज से नहीं लेना। तो जब तक हमास की वॉर थी या फिर फिलिस्तीन की वॉर थी तब तो ठीक है, मतलब मार्केट ने डिस्काउंट करके रखा था। बट अगर ईरान उसमें कूद जाता है, जो कि अभी न्यूज चल रही है जिसकी वजह से आज मार्केट में प्रॉब्लम आई है, तो ईरान अगर इसमें घुस जाता है ना तो दिक्कत है, क्योंकि ईरान एक फुल फ्लेज कंट्री है, ठीक है। तो अब क्या हो सकता है इस वॉर में? देखिए इस वॉर में दो टाइप की सिचुएशन आपको बन सकती है। एक तो ये बन जाए कि वर्ल्ड वॉर थ्री बन जाए, या वो नेक्स्ट वर्ल्ड वॉर बन जाए, वर्ल्ड वॉर फोर बन जाए, ठीक है, जिसमें क्या हो रहा है कि ईरान के साथ पूरे गल्फ कंट्रीज ज्वाइंट हो जाए, रशिया आ जाए, चाइना आ जाए, और इसराइल के साथ तो बाकी यूके यूरोप वगैरह तो है ही। तो मतलब ये पूरा वर्ल्ड एक साथ अगर जुड़ जाए और एक वर्ल्ड वॉर हो जाए, वर्ल्ड वॉर फोर, तो आप समझ लो इस मार्केट में कम से कम चालीस पचास परसेंट की करेक्शन होनी है, कम से कम बता रहा हूँ, ज्यादा भी हो सकती है, ठीक है। बट उसकी पॉसिबिलिटीज क्या है? मेरे ख्याल से उसकी पॉसिबिलिटीज नॉट इवन वन परसेंट, ठीक है। तो पॉसिबिलिटीज क्या है? क्योंकि देखिए सीन क्या होता है कि आज के दौर में आप समझिए ना, ये इसराइल है, इसको कौन, कौन इसराइल किसके दम पे चढ़ेगा? अमेरिका के। लड़ाने धड़ाने का काम तो अमेरिका ही करता है ना। तो एक्चुअली पूरे वर्ल्ड की जो इकोनॉमीज है ना फिलहाल हिली हुई है, तो कोई भी ये नहीं चाहता, ठीक है, कि हम लोग वर्ल्ड वॉर में इन्वॉल्व हो, क्योंकि वॉर में इन्वॉल्व होते तो नुकसान सबका ही होता है। तो सब कंट्रीज पहले अपना खुद का देखती है कि अगर मैं वॉर में जाऊँगा तो हमारा खुद का नुकसान होगा, ठीक है, उसके बाद ही सपोर्ट करेगा। तो पीछे सपोर्ट करने वाले बहुत होते हैं, है ना, डायरेक्ट सपोर्ट करने वाले बहुत कम होते हैं। तो जब तक कि इनको लड़ाना है, ईरान को लड़ाना है, इसराइल को लड़ाना, अमेरिका उधर से आएगा, चाइना इधर से बोलेगा, रशिया इधर से बोलेगा, लेकिन वो डायरेक्ट वॉर में कूदेंगे, इसका चांसेस मेरे ख्याल से कुछ भी नहीं है। मतलब वर्ल्ड वॉर होने का चांसेस तो बहुत कम है, और अगर ऐसा हो जाता है तो फिर, फिर तो भाई खत्म ही है, मतलब मार्केट तो पूरी वाट लगेगी। बट उसका चांस क्या है? बहुत कम, मतलब मे not even one percent, one percent भी ज्यादा बोल दिया। तो सिचुएशन क्या बन सकती है? ये सिचुएशन वैसे टाइप की बन सकती है जो रशिया और यूक्रेन के टाइम पे हुआ था। तो रशिया और यूक्रेन के टाइम पे क्या हुआ था, उनकी वॉर चली रही है, ठीक है, अभी भी चल रही है, इनफैक्ट कहाँ खत्म हुई है वॉर। तो बिल्कुल मेरे को ख्याल से लगता है उसी तरीके से चलेगी। एंड इनफैक्ट अगर आप मेरे को बोलो कि वर्ल्ड इकोनॉमी पे कौन सी कंट्रीज का ज्यादा इंपैक्ट है, तो मैं वैसा बोलूँगा आपको कि रशिया और यूक्रेन का इंपैक्ट ज्यादा है एज कंपेयर टू, अगर आप बोलो एज कंपेयर टू अगर आपने ईरान और इसराइल की वॉर से ज्यादा रशिया यूक्रेन की वॉर का ज्यादा है, क्योंकि आ, वो जो टू टू कंट्रीज है ना, रशिया और यूक्रेन, ये कमोडिटीज वगैरह काफी सारी प्रोवाइड करती है। इसराइल इसराइल और ईरान का उतना ज्यादा नहीं है, हालाँकि डायरेक्टली इंपैक्ट क्रूड ऑयल पर जरूर पड़ता है। और क्रूड ऑयल एक ऐसा चीज है जो एज एन इंडियन इंडिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि क्रूड ऑयल अगर बढ़ जाता है ना तो हमारी तो ज्यादा इंपोर्ट तो क्रूड ऑयल ही है। बट इंडिया भी ना अभी मतलब इतना डिप्लोमेटिक है ना, वो जुगाड़ है इंडिया के पास, वो कहीं रशिया से क्रूड ऑयल ले लेगा। मतलब रशिया और यूक्रेन जब दो इतनी बड़ी कंट्री लड़ रही थी तब हमारे को इन्होंने क्रूड ऑयल मैनेज कर लिया, तो he will India can manage, ठीक है। तो मेरे ख्याल से अब सिचुएशन क्या बन सकती है और बननी चाहिए, मतलब मैं चाहता हूँ कि देखो ये तो एक बहाना है, ठीक है, ये नहीं भी होता ना तो भी एक करेक्शन जरूरी है मार्केट में। मार्केट इस तरीके से सीधे सीधे नहीं जा सकती और मतलब पॉसिबल ही नहीं है ऐसा होना। तो इस टाइप की जो सिचुएशन है, ये देखिए, ये वो सिचुएशन थी ना जब रशिया यूक्रेन की वॉर चल रही थी, और आप देख सकते हो कि अठारह हजार तीन दो सौ तीन सौ से मार्केट गिरी और पंद्रह हजार तीन सौ के आसपास मार्केट ने अपनी बॉटम बना ली। तो एक मोटा मोटा आप समझ लो फिफ्टीन परसेंट के आसपास की करेक्शन यहाँ पे भी, और ऐसा नहीं कि धड़ाम से गिरी, तो एक बार गिरी बाउंस आया, एक बार गिरी बाउंस आया, एक बार गिरी बाउंस आया, तो मार्केट चलती रहेगी, गिरती रहेगी, बाउंस आती रहेगी। एक price wise correction, time wise correction, दस पंद्रह परसेंट की करेक्शन हुई अक्टूबर 2021 से लेके आप देख सकते हो कि मार्च 2022 तक, मतलब बेसिकली पांच छह महीने की करेक्शन। तो इस टाइप की करेक्शन दोस्तों कुछ मैं इस, इस मार्केट में एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि मार्केट गिरे फिर बढ़े फिर गिरे फिर बढ़े, थोड़ा प्राइस वाइज करेक्शन हो, थोड़ा टाइम वाइज करेक्शन हो, ऐसा हो तो मार्केट की सेहत के लिए अच्छा है, ऐसे होना चाहिए। बट ऑब्वियस सी बात है हमारी थोड़ी ना चलती है इस मार्केट में, तो वो तो मार्केट डिसाइड करेगी, लिक्विडिटी इतनी स्ट्रांग है। और ये होगा कब, अगर ये तनाव, ये ऐसा कब सिचुएशन बनेगा कि भाई ये टाइम पर ये ऐसी सिचुएशन कब बनेगी जब ईरान भी जल्दी गिव अप ना करे और ईरान को भी थोड़ा बैकिंग मिलता रहे। देखो डायरेक्ट तो कूदेंगे नहीं कोई, बैकिंग मिलता रहे ना, तो इस टाइप की सिचुएशन बनेगी जैसे अब रशिया यूक्रेन में चल रहा है कि भाई चल ही रहा है। हालाँकि इसराइल बहुत डेंजर है जो रशिया डायरेक्ट इतना नहीं कर पाया, बट इसराइल का बोल नहीं सकते क्या करेंगे, बट इस टाइप की सिचुएशन कुछ बने, प्राइस वाइज करेक्शन बने, टाइम वाइज करेक्शन बने, तो मार्केट के लिए सेहत के लिए अच्छा है। अभी आप देखो ना जो हाला जो हाहाकार मची हुई है, ये मिड कैप इंडेक्स है फिफ्टी हंड्रेड परसेंट अप हो चुकी है। और अगर आप ऑल टाइम अपने हाई से देखो ना, ऑल टाइम हाई से अगर आप देखो तो ये डाउन है। कितना डाउन है? ये डाउन है सिर्फ साढ़े तीन परसेंट और हाहाकार मचा हुआ है पूरी दुनिया में। जब ये इंडेक्स नीचे से डबल हो रहा था डेढ़ साल में तब तो कोई मसला नहीं था, और सिर्फ साढ़े तीन परसेंट पड़ी है, गिरी है, तो लोग इतना ज्यादा पैनिक कर रहे हैं, इतना ज्यादा डर रहे हैं। और वही चीज अगर आप निफ्टी में भी देखो तो it is not more than तीन चार परसेंट की correction. In fact small cap index में आप भी, भी आप देखोगे ना तो इट इज नॉट इवन तीन चार परसेंट। तो आप समझिए कि आप ये जो वॉर की सिचुएशन है उसको साइड कर लीजिए, और सब कुछ आप हटा लीजिए। मतलब एक जनरल मैं आपको क्वेश्चन करता हूं, अगर कोई इंडेक्स सौ परसेंट बढ़ा है तो क्या दस पंद्रह परसेंट करेक्ट नहीं हो सकता, है ना? तो अगर कोई निफ्टी पचास परसेंट चली है तो पांच दस परसेंट करेक्ट नहीं हो सकती? तो मेरे तो ख्याल से ये करेक्शन यहाँ पे होनी चाहिए, अच्छी है, हेल्दी है। और अगर मैं निफ्टी के इंपॉर्टेंट लेवल आपको बताऊं तो फर्स्ट जो इंपॉर्टेंट लेवल अभी निफ्टी के लिए जो बन रहा है चौबीस हजार आठ सौ के करीब के, तो ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। निफ्टी यहाँ से आ सकती है, बिल्कुल आ सकती है। तो आ, जो चौबीस हजार आठ सौ ये लेवल इंपॉर्टेंट है, और जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट लेवल है निफ्टी के लिए वो करीब करीब चौबीस हजार के आसपास है। तो इस पूरी करेक्शन में मैं निफ्टी को चौबीस हजार के नीचे तो बिल्कुल भी नहीं देख सक-, देखता। और अगर निफ्टी चौबीस हजार भी आ जाती है तो आप देखिए कि ऑल टाइम हाई से ये कितना बनता है, ये बनता है ऑलमोस्ट, ये ऑलमोस्ट बन जाता है आपका नौ परसेंट के आसपास की correction. So that is perfectly fine. अगर कोई इंडेक्स, अ, डेढ़, अगर यहां से भी आप देखो इतना अगर कोई बढ़ा है तो नौ दस परसेंट की करेक्शन तो it's a very normal correction. और अगर वही आप मिड कैप स्मॉल कैप में देखो तो अगर कोई इंडेक्स यहाँ से डबल हुआ है तो डबल होने के बाद अगर पंद्रह बीस परसेंट की करेक्शन भी दे देवे, पंद्रह परसेंट के आसपास भी दे देवे, तो मेरे ख्याल से बहुत नॉर्मल है, बहुत ज्यादा रीजनेबल है। देखो क्वेश्चन अब ये आता है कि आपको क्या करना चाहिए, ठीक है। तो आप पहले तो अपने आप को आइडेंटिफाई कीजिए कि आप ट्रेडर है कि आप इन्वेस्टर है। आप कोई भी हो मार्केट पार्टिसिपेंट, आपने जो भी चीज कर रहे हो ना, लेने के पहले आपने सोचना है, लेने के बाद आपने नहीं सोचना है कि भाई अब मैंने क्या करना है। तो अगर आपने ट्रेडर हो, आपने लेने के पहले सोचा है कि भाई ये मेरा स्टॉप लॉस है, ये मेरा टारगेट है, स्टॉप लॉस अगर हिट होता है तो आपने एग्जिट कर लेना है और टारगेट हिट होता है तो आपने एग्जिट कर लेना है, सिंपल सी बात है। तो आपको अपने डिसिप्लिन से काम करना है, क्योंकि <clears throat> trading का तो यही है ना, मतलब <clears throat> आप इस, इस, इस भरोसे नहीं बैठ सकते कि चलो कल को रेट वापस आ जाएंगे। आज सिस्टम में आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया, आपने एग्जिट कर लेना है और जब एंट्री का मौका मिलेगा आपके सेटअप के हिसाब से आपने एंट्री कर लेना है। अब आप इन्वेस्टर हो तब आपने क्या करना है, सिंपल सी बात है, अगर आप इन्वेस्टर हो तो आपको वही काम करना है जो आज के दिन में अंबानी कर रहा होगा या आज के दिन में दमानी कर रहा होगा। आपके पास क्या है, रिलायंस इंडस्ट्रीज है, डीमार्ट है, क्या है आपके पास? तो क्या लगता है आपको आज अंबानी ने कुछ शेयर बेचे होंगे क्या, दमानी ने कुछ शेयर बेचे होंगे? नहीं बेचे, तो आपने क्या, आपने क्यों टेंशन लेना है ना। तो उसका बिजनेस पे ध्यान है तो आप भी उस पर ज्यादा फोकस ना करें, अपने काम धंधे पे ध्यान दीजिए। आपने लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर अगर आप हैं तो कुछ सोच के लिए होंगे ना। अच्छी कंपनीज हैं, बंद नहीं हो रही है, इसराइल और उसकी अगर ईरान की वॉर होती है ना तो भी इन कंपनीज पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, डीमार्ट का कारोबार वैसे ही चलेगा। ऑब्वियस सी बात है हम लोग गिरेंगे जरूर क्योंकि all countries are connected to each other, but <clears throat> कोई बहुत बड़ा प्रॉब्लम है मेरे को ऐसा नहीं लगता। आ, और इसलिए मैं जनरली लोगों को, आम इन्वेस्टर को, रिटेलर को बोलता भी हूँ म्यूचुअल फंड के थ्रू जाओ। हाँ, हमारी जिंदगी में एक्चुअली क्या है कि आज के दौर में ना पिछले एक डेढ़ सालों से <clears throat> जो मार्केट में आए हैं या कोविड के बाद जो मार्केट में आए, उन्होंने मार्केट में ना गिरावट देखी नहीं है, तो उनको ऐसा लगता है कि बस मार्केट ऐसी ही चलती है।
आज का जो है, जो ट्रिगर हुआ है, क्या पता ये ऐसा एक ट्रिगर बन जाए कि आने वाले तीन चार महीने में ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके खून चूस ले, ठीक है। तो मार्केट में ऐसा टाइम भी आता है ना जो दो दो तीन तीन चार चार साल तक मार्केट गिरती रहती है। तो जैसे आप देख रहे हो अब मार्च 2020 के बाद तो ढंग की करेक्शन ही नहीं हुई कोई। मतलब यूएस के टर्म में आपको अगर मैं बताऊँ ना तो पाँच परसेंट तक तो मार्केट गिरती है ना, तो इसको पुल बैक बोलते हैं, इसको तो करेक्शन भी नहीं बोलते हैं। दस परसेंट तक मार्केट गिरती है तब उसको करेक्शन बोलते हैं। बीस परसेंट तक मार्केट गिरती है ना तो उसको बेयर, उसको उसको वो टाइम पे क्रैश बोलते हैं। और बीस परसेंट से ऊपर मार्केट गिरती है तब जाके बेयर मार्केट बोलते हैं। तो पाँच परसेंट को तो मतलब गिनती ही नहीं है, और अभी तो मार्केट तीन चार परसेंट ही गिरी है, दस परसेंट तक तो नॉर्मल करेक्शन है, है ना। तो भाई सिंपल सी बात है, आ, आ, इसलिए मैं जनरल बोल रहा हूँ, मतलब म्यूचुअल फंड के थ्रू जाओ, क्योंकि सुकून रहता है ना दिमाग को। आपने बस यही काम करना है लाइफ में, अपने काम धंधे पे ध्यान दो, चुपचाप एसआईपी करते रहो, है ना। ऐसी गिरावट में अगर आपके पास पैसा है तो लमसम डालो। आप जो देख रहे हो मेरे को, आपके कितने पैसे लगे मार्केट में? दो लाख, पांच लाख, दस लाख, बीस लाख, पचास लाख, मतलब तो भी आपकी कैपेसिटी से कितना लगा हुआ है। तो these are the good times जहां पे आप एक्यूमुलेट करने की सोचो। पच्चीस हजार क्या निफ्टी है, अगर दस परसेंट से भी यहाँ गिर जाती है जो मैंने आपको टारगेट बताया, तो भी चौबीस हजार दिख रहा है, उससे नीचे तो नहीं दिख रहा, है ना। और ऊपर आने को आपको क्या दिखता है? दो लाख, तीन लाख, पांच लाख। तो ये लेवल की यहाँ पे ग्रोथ है। क्योंकि सोचो लोग गोल्ड में, रियल एस्टेट में इतना पैसा क्यों बनाते हैं? क्योंकि इस तरीके की जब मार्केट वॉलेटिलिटी होती है ना तो उनका ध्यान होता ही नहीं है उस पर कि गोल्ड का प्राइस क्या चल रहा है, रियल एस्टेट का प्राइस क्या चल रहा है, या हमको बेचना है। और मार्केट में लोगों का उल्टा हो जाता है, शेयर्स, म्यूचुअल फंड उसी में आग, आग लगा के बैठते हैं कि भाई इसमें क्या चल रहा है, इसमें क्या चल रहा है। और इसी यही रीजन है कि लोग पैसा बना नहीं पाते हैं। तो आपने सिंपल बात है, लेने के पहले आपने सोचना है, कुछ तो आपने गोल सोचा होगा, क्यों आप इन्वेस्ट कर रहे हो, क्या आप इन्वेस्ट कर रहे हो, क्या आपके टारगेट है, उस पर स्टिक करना है। मार्केट में उतार चढ़ाव आते रहते हैं, ये कोई पहला वॉर नहीं है ना आखिरी वॉर है, है ना। आग, पहले भी होता रहा है, आगे भी होता रहेगा। कंपनीज है, बिजनेस बंद नहीं हो रहे हैं, डीमार्ट वैसे ही चल रहा है, मारुति की गाड़ियां वैसे ही बिक रही हैं, शेयर्स गिरेंगे फिर उठेंगे, चलता रहेगा। और अभी तो हम लोग सिर्फ पच्चीस हजार पे, अभी तो जस्ट हम पैदा हुआ बच्चा है इंडिया में, हमको तो पूरा मतलब ग्रो करना है, जवानी देखना है, बहुत कुछ देखना है। तो पच्चीस हजार की निफ्टी तीन लाख आपको दिखेगी। जो भी आपके गोल है उसके तहत इन्वेस्ट कीजिए, अपने गोल पे स्टिक कीजिए, एसआईपी कंटिन्यू रखिए। और अगर आपके पास पैसा है, मौका मिलेगा तो बीच में लमसम डालते रहिए। इस तरीके की अपॉर्चुनिटी तो हम वेट कर रहे थे कि करेक्शन आएगी, कुछ गिरेगा तो हमको मौका मिलेगा। जब मौका मिल रहा है तो किस चीज का डरना है, मार्केट वापस से फिर बाउंस बैक करेगी। तो that's it for this video. बहुत जल्दी मैं तो अपने वीडियो, अगले वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। अस्सलाम वालेकुम।